सैफली खान अब परदे पर पहली बार पॉलिटीशिन का किरदार प्ले करने जा रहे हैं जिहां सैफली खान की अपकमिंग वेब सिरीस तांडव का टीजर रिलीज हो गया है जिसमें उनकी लोक और उनके चाल धाल दर्शकों को काफी इंप्रेस कर रही है वहीं सोशल मीडिया पर भी इस टीजर को लेकर काफी बाते हो रही है सैफली खान की लीड रोल वाली वेब सिरीस तांडव का टीजर रिलीज हो गया है फिल्म की कहानी भरते राजनीती पर आधारीत है वहीं इस वेब सिरीज में राजनीती, दलित और यूपी पुलिस के संबंधों की कहानी है जिसमें सैफ दमदार रोल में नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर इसको लेकर काफी बाते हो रही है वैसे पिछले कुछ सालों से सैफ अपने प्रोजेक्ट को लेकर काफी चूजी रहे हैं और जो भी प्रोजेक्ट उन्होंने अपने हाथ में लिया वो सफल रहा है ऐसे में इस फिल्म में भी सैफ की दमदार भूमिका के बारे में अभी से ही बाते होने लगी है हाला कि टीजर में सैफ का एक भी डायलोग सुनाई नहीं देता है इसलिए लोगों को इसके ट्रेलर का बेस सबरी से इंतजार है तांडव वेफ सिरीज अपने स्टार कास्ट को लेकर भी काफी सुर्ख्यों में है सैफ तो इसमें है ही लेकिन इसके इलावा भी इस सीरीज में कई बड़े चहरे हैं कृतिका कामरा डिनो मोरिया जैसे कलाकार इस सीरीज में नजर आने वाले हैं वेफ सीरीज के डाइरेक्टर अली अबाज जफर ने वेफ सीरीज के बारे में बताते हुए कहा की हमने इस वेफ सिरीज में दर्शकों को राजनीती में सत्ता की भूख के बारे में बताने की कोशिश की है आप जब शो देखेंगे तो महसूस करेंगे कि इसमें कोई गलत या सही नहीं है पावर की दुनिया एक ग्रे वल्ड है मुझे भरोसा है कि कंटेंट को शांदार एक्टिंग से सपोर्ट मिलेगा ये मेरा सौभाग्य है कि इस वेफ सिरीज में कई दिग्गत सितारे नजर आने वाले हैं इस वेफ सिरीज की कहानी गौरफ सौलंकी ने लिखी है उन्होंने ही आर्टिकल पंद्रा मूवी की स्टोरी भी लिखी है जो हिट रही थी एंटिटेन्मेंट लाइफ की रिपोर्ट